sin(x) हो गया, cos(x) हो गया, अब तीसरे पे आते हैं y is equals to tan x। फिर गड़बड़ हो गया। हम्म। ये मान लिया y axis है, ये x axis है, tan का जो ग्राफ आएगा वो कुछ ऐसे आएगा। सारे trigonometric function पीरियोडिक Function होते हैं, मतलब कोई भी एक ब्रांच बना लिया फिर वही ब्रांच बार बार रिपीट करेगा। सारे trigonometric Function, साइन हो, कॉस हो, टेन हो, कोसेक हो, सेक हो, एंड सो ऑन। फिर ऐसे लेफ्ट हैंड साइड पे, फिर शेप वाइज में ये जो है वो थोड़ा ठीक लग रहा है देखने में, ऐसे ही है सारे, सारे के सारे इसी तरह के ड्रॉ किए गए। और ये वाला पाई बाई टू है पॉइंट, ये वाला पाई है, ये थ्री पाई बाई टू है, ये फिर टू पाई हो गया, फिर ये फाइव पाई बाई टू हो गया, and so on. Left hand side पे ये हो गया माइनस पाई बाई टू, ये हो गया minus pi, minus three pi by two, minus two pi and so on, minus five by two, फिर minus three pi and so on. ये tan(x) का ग्राफ है। अच्छा, इन वैल्यूज़ को याद रखने का बहुत आसान सा तरीका है ऑफ कोर्स। tan(x किसके बराबर होता है? Sin x upon cos x। तो जब भी sin x zero होगा तो tan(x भी जीरो हो जाएगा, और sin x upon cos x में अगर cos x zero हो गया तो tan(x define ही नहीं होगा। इसका मतलब क्या है, जो sin x का रूट होगा, sin x zero कहाँ पे होगा, जो भी उसका रूट होगा अपने रूट पे, तो जब sin x zero होगा तो tan x भी जीरो हो जाएगा। इस बात का मतलब यह है कि जो sin x का रूट होगा वो tan x का भी रूट होगा।
तो अभी हम थोड़ी देर पहले sin(x) जब हमने पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हम लोग कि रूट्स क्या होता है, n pi, x is equal to n pi. तो यहाँ पे भी tan(x का रूट क्या हो जाएगा, x is equal to n pi, मतलब zero pi, two pi, three pi, four pi, ये सब रूट्स हो जाएंगे। और जो cos(x के रूट्स हैं वहाँ पे अनडिफाइन हो जाएगा। जैसे cos(x का एक रूट है पाई बाई टू, तो पाई बाई टू पे अगर तुम इस ग्राफ में देखोगे तो पाई बाई टू पे ये वाली जो लाइन आया है इसको ग्राफ कभी कट ही नहीं करेगा, इस पर डिफाइन ही नहीं हुआ, इसीलिए इस लाइन के ऊपर कोई पॉइंट नहीं आया। फिर एक बार दोबारा tan(x कितना होता है, sin x upon cos x। तो जब नीचे वाला cos x zero हो गया तो tan(x define नहीं होगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में कभी जीरो नहीं आना चाहिए। अब cos x तो जीरो हो गई, कहाँ पे जीरो होगा, अभी cos x वाले में पढ़ के आ रहे हैं two n plus one into pi by two, मतलब odd multiple of pi by two. Odd multiple of pi by two का मतलब क्या है, one into pi by two, three into pi by two, five into pi by two. तो इन सब जगह tan(x define नहीं होगा। अगर tan(x define नहीं होगा तो क्या होगा, ग्राफ पे क्या आएगा, इन पॉइंट्स पे ग्राफ पे कोई पॉइंट ही नहीं आएगा, इन वैल्यूज के लिए ग्राफ पे कोई पॉइंट ही नहीं आएगा। मतलब pi by two, three pi by two, five pi by two, seven pi by two, nine pi by two, minus pi by two, इन सब जगह पे tan(x पे कोई ग्राफ नहीं, सॉरी tan(x के ग्राफ पे कोई पॉइंट नहीं आएगा। जो हमें दिख रहा है पॉइंट नहीं आएगा तो क्या आएगा, बेसिकली उन सब जगह पे ऐसे एसिम्प्टोट आ जाएगा। ये जो लाइन है, ये जो लाइन है, this is x is equal to pi by two, ये tan(x के लिए एसिम्प्टोट का काम कर रहा है। मतलब अगर हम देखेंगे तो ये जो गैप है वो लगातार रिड्यूस होते होते इन्फिनिटी पे जाके जीरो होगा। ऐसे ये वाला ग्राफ इधर से अप्रोच कर रहा है तो ये ऐसे रिड्यूस हो रहा है। तो अभी हमने दो चीज बोला, एक तो हमने बोला कि tan(x कहाँ पे जीरो होगा, जहाँ पे sin x zero होगा, तो tan(x का रूट क्या हो गया, जो भी sin x का रूट है। और tan(x कहाँ पे डिफाइन नहीं होगा, जहाँ पे cos x zero हो रहा है। cos x कहाँ पे जीरो होता है, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे। तो जो भी पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल है, सॉरी सॉरी जो भी पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल है वहाँ पे tan(x define नहीं होगा, मतलब pi by two, three pi by two and so on, इन सब जगह पे tan डिफाइन नहीं होगा। तो अच्छा एक चीज़ और, इसमें एक साइकिल कहाँ है, यहाँ से लेके यहाँ तक है, यही बार बार रिपीट कर रहा है, यही शेप बार बार आ रहा है। तो sin x और cos x का पीरियड तो पाई था, बट इस वाले केस में इसका लेंथ कितना हो जाएगा, इस साइकिल का लेंथ कितना हो जाएगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, इसका लेंथ कितना हो गया pi. Sin x and cos x का पीरियड तो टू पाई था, tan(x का पीरियड कितना हो गया पाई।
तो इस ग्राफ के हिसाब से हम क्या क्या बोल सकते हैं? डोमेन क्या है? डोमेन का मतलब कहाँ कहाँ डिफाइन है? सब जगह डिफाइन है, केवल वहाँ डिफाइन नहीं है जहाँ cos(x) जीरो है। cos(x) जीरो कहाँ पे है? Two n plus one into pi by two पे, यहाँ पे। फिर उसके बाद रेंज क्या है? रेंज हम कैसे देखते हैं? हम ये देखते हैं कि वाई एक्सिस पे, सॉरी, हम ये देखते हैं कि वाई एक्सिस पे कितना कवर हुआ। तो इसमें तो अगर हम इस ब्रांच के ऊपर देखें तो ये ऊपर इन्फिनिटी तक जा रहा है इस डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में, और नीचे ये इन्फिनिटी तक जा रहा है इस डायरेक्शन में। उसका मतलब क्या है कि कुछ बचा ही नहीं। तो रेंज इस Function कितना हो गया? आर। फिर रूट क्या हो गया? वो हमने थोड़ी देर पहले बोला है, रूट्स वही होगा जो sin(x) का रूट है, x is equal to n pi. फिर अगर हमसे पूछा जाए कि पीरियोडिक है, पीरियोडिक, तो आंसर विल बी यस। फिर हम बोलें कि पीरियड क्या है, तो इस वाले केस में पाई है। साइन और कॉस के केस में तो टू पाई था, इस वाले केस में पीरियड पाई है। उसके बाद और क्या बता सकते हैं, इज इट बाउंडेड? नहीं है। फिर अगर हम बोलें कि लोअर बाउंडेड है तो वो भी नहीं है, अपर बाउंडेड है वो भी नहीं है। फिर हम बोलेंगे अगर एसिम्प्टोट्स, एसिम्प्टोट्स कहाँ पे है? ये वर्टिकल एसिम्प्टोट्स है, जितना भी ये हमने रेड डॉटेड लाइन बनाया है ये सब एसिम्प्टोट्स हैं। तो जैसे ये वाला एसिम्प्टोट का इक्वेशन क्या है, वर्टिकल लाइन का इक्वेशन क्या होता है? कोई भी वर्टिकल लाइन खींचोगे तो उसका इक्वेशन तो हमेशा आता है x is equal to some constant. अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन खींचेंगे तो उसका इक्वेशन आता है y is equal to some constant. तो इस वाले वर्टिकल लाइन का इक्वेशन क्या है, x is equal to pi by two. दूसरा ये वाला जो वर्टिकल लाइन है इसका equation x is equal to three pi by two and so on. तो ये सारे ही एसिम्प्टोट्स हो गए, मतलब x is equal to odd multiple of pi by two. इसको हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि अगर हम डोमेन पे देखें, डोमेन पे इधर, तो आर में से ये वैल्यूज निकाल दिया क्योंकि यहाँ डिफाइन नहीं है, और जो वैल्यूज निकाल दिया उसी जगह पे जो वर्टिकल लाइन खींचा गया है वो एसिम्प्टोट है। तो एसिम्प्टोट्स की इक्वेशन क्या हो जाएंगे, x is equal to two n plus one into pi by two. ये एसिम्प्टोट्स की इक्वेशन हो गया। वापस इस ग्राफ को भी अच्छी तरह याद कर लिया, ये y is equal to tan x का ग्राफ है, तीसरा trigonometric function है।